नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खास पेशकश manipur पर। manipur भारत का वह राज्य जो तीन मई से लगातार जल रहा है, सुलग रहा है, वह राज्य जिस पर अभी तक देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक शब्द नहीं कहा, जहाँ के लोग लगातार ये मांग कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी अपनी चुप्पी तोड़िए और manipur पर स्टैंड क्लियर कीजिए। वो manipur जहाँ पर न्यूज़ क्लिक की टीम पहुँची। न्यूज़ क्लिक की टीम तीन हफ्ते तक वहाँ रही। आज न्यूज़ क्लिक की टीम के साथ हम चर्चा करेंगे कि उन्होंने वहाँ क्या देखा और क्या मेन स्ट्रीम मीडिया आप तक नहीं पहुँचा रहा है, क्या हकीकत है manipur की और आखिर क्यों भारतीय जनता पार्टी इतने भीषण विरोध के बाद भी मुख्यमंत्री को बदलने के लिए तैयार नहीं है, क्यों लगातार manipur जल रहा है और आज भी किसी के पास इस पर एक शब्द का जवाब नहीं है कि manipur में शांति आएगी तो कैसे आएगी। क्यों महिलाएँ, चाहे वो meiti हो या kuki समाज की महिलाएँ हों, दोनों शांति की बात तो करती दिखाई दे रही हैं, लेकिन दोनों की शांति की परिभाषा, शांति की डेफिनेशन अलग है। दरअसल manipur में ग्राउंड जीरो में क्या चल रहा है इस पर हम बात करेंगे अभी अपनी टीम के साथ जो लौटी है तीन हफ्ते manipur में बिताकर। आइए बात करते हैं सिद्धांत एने से। सिद्धांत, आप और प्रतीक दोनों तीन जून से तकरीबन तीन हफ्ते तक रहे manipur में।
जी।
ग्राउंड में आपने देखा किस तरह से असंतोष, आक्रोश और हिंसा का दौर चल रहा है। कैमरे में कैद की आप लोगों ने तस्वीरें और वीडियो।
जी।
सबसे पहले मैं आपसे ये जानना चाहूंगी और आपके जरिए दर्शकों को भी हम बताना चाहेंगे कि जो एथनिक मैप है उसके बारे में चर्चा बहुत कम है।
हम्म हम्म
ऐसा लग रहा है पूरे भारत में बाकी लोग जो manipur को नहीं जानते कि सिर्फ meiti रहते हैं और kuki रहते हैं, जबकि ये जो नक्शा है अगर हमारे दर्शक देखें तो उससे पता चलता है कि नागा समाज भी काफी है।
हम्म हम्म,
और ये लड़ाई जो शुरू हुई ये दरअसल आदिवासी और गैर आदिवासी, यानी meiti अभी तक गैर आदिवासी हैं और बाकी जो रंग दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर वे आदिवासी हैं जो पहाड़ों में रहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
थोड़ा ये बताइए कि नागा किस तरफ हैं और जो क्या सारा पहाड़ी इलाका है और kuki किधर रहते हैं?
हम्म। आ- आपने I think काफ़ी बढ़िया से समराइज़ किया है। अराउंड साठ प्रतिशत ओवरऑल मणिपुरी सोसाइटी ये दो समुदाय मेकअप करते हैं, meiti और kuki. बाकी जो है मिक्स्ड है, जैसे हम हमारा ये जो मैप है ये अगेन ये ब्रॉड मैप है because 2021 में सेंसस होना था, वो हुआ नहीं, तो एग्जैक्ट नहीं है, तो हो सकता है इसमें भी कुछ गलतियां हों, वो हंड्रेड परसेंट नहीं है, बट ब्रॉडली इससे आपको जो दिख रहा है ये जो ब्लूइश वाले जो एरियाज हैं, जो आउटर, ये एसेंशियली आउटर manipur देखें अगर एज अ Lok Sabha constituency and inner Manipur.
Ji.
These are the two broad divides. Inner Manipur is the Meitei heartland.
ये ये जो जैसे कहते हैं कि imphal जो राजधानी है और ये जो है वैली है, ये घाटी, ये घाटी है, प्लेन जगह है,
ये जो जो जिसे imphal घाटी, imphal वैली, बिल्कुल बिल्कुल वैली है, प्लेन्स एरिया है, बहुत बहुत फर्टाइल एरिया है। यहाँ पे एग्रीकल्चर काफ़ी बड़े पैमाने पे है, इंडस्ट्रीज़ भी यहाँ यहीं पे बेस्ड हैं। जो मेजर के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, imphal manipur का जो हाई कोर्ट है वो भी यहीं पे बेस्ड है।
मतलब सत्ता संपत्ति आ, सब कुछ यहाँ पर है।
जी जी जी, सब कुछ, बड़े बड़े जो अस्पताल हैं, any kind of facilities. So एक जो नैरेटिव चल रहा है कि meiti कम्युनिटी में कि you know हमा, हमारी संख्या बड़ी है और हमारे पास सिर्फ छः परसेंट लैंड एरिया है, तो जगह नहीं है हमारे लिए, और क्यों ट्राइबल लोग आके imphal में सेटल करना चाहते हैं जब इनके पास
जी। ये सारा पहाड़ी और आप और ये जो सारा इलाका है, क्योंकि मैं चाहूँगी कि जैसे नागा हैं, kuki हैं, कॉम हैं, ये तो प्रमुख आदिवासी समाज है, एथनिक ग्रुप्स हैं जो यहाँ पर रहते हैं।
थियोरेटिकली 80 से नब्बे नब्बे प्रतिशत लैंड है। जी जी।
इसके अलावा क्योंकि ये सटा हुआ है तो बंगाली सेंथिल भी है यहाँ पर, पहाड़ी नेपाली का छोटा सा एक हिस्सा भी नक्शे में दिखाई दे रहा है।
हम्म हम्म yeah yeah all kinds of people also also इसमें इस इसमें इसमें जो थोड़ा I guess mention नहीं है वो है कि there is also a sizable decent what is referred to as Mayang population, mainland Indians.
लेकिन अभी जो लड़ाई है वो meiti और kuki के बीच में है।
So a lot of uh, Banyas, for example, a lot of Marwadis, traders, people जो उस uh, में जो engaged हैं, एंड वो लोग uh, हर जगह स्प्रेड आउट है।
जी
जहाँ मेजर पॉपुलेशन सेंटर्स हैं, जहाँ बड़े बड़े बाज़ार हैं, वहाँ उनकी दुकानें हैं, उनकी ट्रांसपोर्ट कंपनीज हैं, मेनली वो ट्रेड ट्रेड करते हैं। तो तो जो चार मेन समुदाय हैं, ग्रुप्स हैं, वो हैं meiti लार्जेस्ट जो है, उसके बाद नागाज, एंड नागाज अगेन एक ट्राइब नहीं है, बहुत सारी ट्राइब्स हैं।
जी। हम्म, उसमें भी कई हैं।
जी जी, जैसे जैसे रोंगमई हुआ, this is also considered Tangkhul. These are two different Naga tribes that are then uh, banded together as a larger group, right?
Naga, ji, Hmm,
Uh, same with Kukis. Uh, in Churachandpur, uh, for example, Jin uh, organization से हम बात कर रहे थे, वो नौ kuki ट्राइब्स को uh, हाँ रिप्रेजेंट करते हैं।
प्रतिनिधित्व करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। जी
जी। Uh, and so then, uh, like you mentioned, there are smaller tribes. Like Thadou is uh, the largest Kuki uh, tribe, but there are, and Gangte also would be Kuki.
ji.
But the Vaipheis, for example, the Hmars, uh, the Paites, uh, these are not part of either of these major groups. These are small tribes, the Kom, uh, who are in these areas.
hmm,
तो इनके एरियाज में क्या होता है कि जो डोमिनेंट उस उस तरफ में जो पॉपुलेशन डोमिनेंट है, या तो जैसे ये देखेंगे आप meiti एरिया से सटे हुए हैं, राइट, तो वहाँ पे वो इंटर मैरिज होता है, उनके रिलेशनशिप्स होते हैं एक दूसरे से, तो उनके रहन सहन का ढंग भी उनके साथ थोड़ा मिल जाता है।
ये meiti से जुड़े हुए हैं जी। जी। काफी बदलता रहता है, हाँ जी।
सिमिलरली अगर आप चुराचांदपुर में देखेंगे, सेम कम्युनिटी के जो लोग हैं वो ज़्यादा kuki तर, की, की, के तौर तरीके अप, अपने सिस्टम में असिमिलेट करेंगे।
अब हम दर्शकों के साथ और आपके साथ चर्चा करेंगे manipur के इस नक्शे के साथ। यह नक्शा बहुत खास है क्योंकि इसमें जो हरा इलाका है वो पहाड़ है manipur का, और जो बीच का इलाका दिखाई दे रहा है वह imphal और राजधानी सत्ता का केंद्र है, अर्थव्यवस्था का केंद्र है।
हम्म।
आपसे मैं ये जानना चाहूंगी कि कौन से इलाके हैं जहां आप प्रतीक के साथ जा पाए और कौन से वे इलाके हैं जहां पर सबसे ज्यादा हिंसा का दौर अभी भी चल रहा है, अशांति है।
हम्म। दो दो तरह की अशांति बनी हुई है इस समय भाषा। एक तो है जो imphal वैली में जो या या, या जो imphal सिटी सिटी में है, इसमें काफ़ी बड़े पैमाने पे कॉमन लोग मिले हुए हैं, स्ट्रीट्स पे आ रहे हैं, पॉलिटिकल ऑपोजिशन अपना दिखा रहे हैं बीरेन सरकार के या तो पक्ष में या उसके ख़िलाफ़।
यानी ये जो राजधानी है, जी जी,
काफ़ी हद तक ऑपरेशंस जो उनके ऑर्गेनाइज होते हैं वो फ़ौज को या खासकर कि असम राइफल्स को रोकने के लिए भी होते हैं ताकि वो रीइंफोर्समेंट्स ना भेज सकें, क्योंकि जो नैरेटिव बना हुआ है वो ऐसा है कि जो सेंट्रल फोर्सेस हैं वो kuki पक्ष ले रही है।
मैं यहाँ दर्शकों के लिए ये भी चाहूंगी कि आप इसको भी बताएं क्योंकि दो तस्वीरें हैं।
तो जी। हम्म।
जो meiti समाज है, meiti समाज की जो महिलाएं हैं वो सेना के खिलाफ हैं, असम राइफल्स के भी खिलाफ हैं और वो हस्तक्षेप नहीं चाहती हैं।
हम्म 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 हम्म
वहीं kuki ऑन रिकॉर्ड बोल रहे हैं कि हमें सुरक्षा के लिए सेना चाहिए, वहां पे भी महिलाएं हैं।
हम्म जी जी।
और जब आप वहां थे तब भी ये घटना हुई थी जब meiti समाज की महिलाएं इकट्ठा हुई और उन्होंने जो 12 मिलिटेंट पकड़े गए थे उन्हें छुड़ाया।
हम्म।
और इसके साथ साथ मुझे लगता है कि ये इलाका भी है जहां पे लगातार खबरें आ रही हैं। तो ये क्यों है कि कुछ लोग सेना चाहते हैं और कुछ लोग नहीं सेना चाहते हैं?
प- पक्ष वाली बात है भाषा एसेंशियली, बिकॉज एक तो हिस्टोरिकल ऑपोजिशन रहा है आफ्सपा के खिलाफ जो आंदोलन चलाया गया था, was also led by Meitei women, और उस समय जो आंदोलन था वो काफ़ी अलग था, लेकिन उसकी वजह से जो हिस्टोरिकल काइंड ऑफ बैगेज है वो काफ़ी है, and it's not limited to the Meitei community. अगर आप किसी kuki से भी बात करें जो मे बी नाइन्टीज़ में या उस दौर पे जो थे manipur में, they all have traumatic stories related to Assam Rifles, because वो काउंटर इंसर्जेंसी फोर्स है, उनका रोल है मिलिटेंट्स को, टेररिस्ट को ढूंढना, न्यूट्रलाइज करना, उनके सपोर्ट बेसिस को हटाना।
hmm hmm.
इसलिए while we have this map essentially ये जो बॉर्डर है ये ये म्यांमार का बॉर्डर है। तो जो वैली बेस्ड जो मैतेई मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उनके कैंप्स इस बॉर्डर के ठीक इस पार हैं,
जी। जी। मतलब सीमा के उस तरफ है या सीमा के हाँ।
सीमा सी, सीमा के उस तरफ हैं। हाँ बिल्कुल पोरस है, बिल्कुल हाँ।
और ये सीमा बहुत कड़ी सेना, कड़ी सीमा नहीं है, लोग आवाजाही चलती रहती है।
लग नहीं नहीं बिल्कुल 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 लगभग 400 किलोमीटर्स का लैंड बॉर्डर है, उसमें से आई थिंक अप्रॉक्सीमेटली 10 किलोमीटर पे इस समय फेंसिंग है।
हम्म।
बाकी जो सरकार से पता चला है हमें कि 80 किलोमीटर और का टेंडर डाला गया है, but that still leaves approximately 300 kilometres of
तो वहां से मैतेई मिलिटेंट्स का सपोर्ट बेस है या kuki को भी समर्थन है?
दोनों दोनों हैं, दोनों के कैंप्स हैं, बट because क्योंकि जो आर्म्ड ग्रुप्स हैं उनका ये सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशंस अग्रीमेंट है सरकार के साथ, एसेंशियली पीस अग्रीमेंट है, तो उसके मुताबिक इनके डेजिग्नेटेड जो कैंप्स हैं इनको अटेंडेंस देना होता है कि हमारे जो कार्डर्स हैं, हमारे जो बंदे हैं वो कैंप में ही रह रहे हैं, बाहर नहीं, इधर उधर नहीं घूम रहे हैं, दंगा नहीं कर रहे हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा।
हम्म हम्म।
इनको अप्रॉक्सीमेटली छः हज़ार रुपये पर पर्सन पर मंथ की का स्टाइपेंड दिया जाता है रहने के लिए और अपना उसके लिए।
जी।
तो जो इनके वेपन्स हैं ये भी एक कोत में रखे जाते हैं, कैंप में ही रखे जाते हैं, उसकी भी गिनती होती है रेगुलरली। आर्मी और असम राइफल्स जो है इनको ऑडिट करता है, बट द एक्चुअल जो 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 कोत की चाबी है उसकी दो कॉपीज होती हैं, एक स्टेट गवर्नमेंट साइड के पास होती है और दूसरा जो कैंप के कमांडर है उनके पास होती है।
हम्म। जी, आपने कैंप की बात की, मैं आपसे जानना चाह रही थी कि आप लोग कहाँ कहाँ होके आए, क्योंकि ये भी एक इलाका है जहां पर हिंसा चल रही है।
तो जी जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हम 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 अनफॉर्चुनेटली इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं <laughs> तो थोड़ा रिस्ट्रिक्शंस थे इन टर्म्स ऑफ रिसोर्सेज, तो हम खुद गाड़ी वाड़ी चला रहे थे, जा रहे थे। ऑल्सो बिकॉज लोग डरे हुए हैं, राइट। सो एंड बिकॉज जो ये जो imphal का जो ब्रॉडर सर्कल है, जो आपने एरियाज मार्क किए हैं ना, दीज आर नाउ यहाँ पे बॉर्डर्स बने हुए हैं।
जी। जी। हम्म।
तो इन बॉर्डर्स को क्रॉस करने के लिए या तो आप न्यूट्रल हो सकते हैं जैसे हम हैं प्रेस वाले, एंड बट कोई मैतेई यहाँ से यहाँ नहीं जा सकता है, कोई kuki यहाँ से यहाँ नहीं आ सकता है, and same on all sides, हर किसी भी डायरेक्शन में आप अगर जाएं तो going back to that that ethnic map in that sense, ये जो वैली है ये हर साइड से फुटहिल से सराउंडेड है, इट्स अ वैली।
अच्छा, यहाँ पर भी ऐसा ही है। हम्म। hmm. जी। हाँ, क्योंकि वैली है तभी वैली है, चारों तरफ पहाड़ों से घिरी हुई है।
जी जी जी। तो इस समय जो सबसे ज़्यादा जो फेयर का साइकोसिस है मैतेई कम्युनिटी में जो imphal में है, वो इस रीज़न से भी है कि वो कहीं जा नहीं सकते। Only those who can use the airport, obviously which means only एक सेक्शन ऑफ जो अफोर्ड कर सकते हैं, सिर्फ एयरपोर्ट है आपके पास, नहीं तो आप कहीं नहीं जा सकते किसी भी डायरेक्शन में।
हम्म। मतलब बाहर आना जाने के लिए आ, सिर्फ आ, हवाई अड्डा है। हाँ जी।
एंड ये काफ़ी मेजर हाईवेज हैं, ये जिरीबाम रोड है, ये manipur का बॉर्डर हुआ तो जी जी तो ये फिर आपका हुआ Nagaland and then Assam beyond and all of that, Mizoram to the other side.
जी। यहाँ पर जी। हम्म। ji. हम्म।
So अब चुराचांदपुर का अगर हम एग्जांपल देखें, यहाँ पे हिंसा ऑलमोस्ट बिल्कुल कम है, को-, कोई हिंसा नहीं हो रही है, क्योंकि यहाँ पे बाय एंड लार्ज जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं वो, अ, एकजुट होके एक साथ, अ, सिंगल अपने एजेंडा पे काम कर रही है। उन्होंने बोल दिया है कि हमें, अ, जो सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की डिमांड है उनकी, जी जी जी
जो kuki समाज की मांग है कि हमें एक अलग से एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रशासनिक विंग अलग से चाहिए।
अलग से चाहिए, तो एंड, एंड उस पर भी अलग से I guess बात कर सकते हैं, because ये सारी चीज़ें बिल के तौर पे हैं असेंबली में प्रेजेंट, लेकिन इन पे चर्चा नहीं हुई है काफ़ी सालों से।
जी। हम्म। जी।
तो, अ, तो यहाँ पे वायलेंस एज सच नहीं हो रहा है।
जी, तो आप imphal और उसके आसपास के कुछ इलाकों के बारे में बता रहे थे।
जी जी, तो ये इन सारे एरियाज़ में एक्चुअली, अ, फाइटिंग, अ, हो चुकी है या कहीं-कहीं तो चल भी रही है, जहाँ पे लो इंटेंसिटी कॉन्फ्लिक्ट बन गया है एक तौर से ना।
जी। जी, क्योंकि मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगी संक्षेप में, इस पे हम चर्चा आगे भी करेंगे कि तमाम लोग, भाजपा के जो विधायक हैं, भाजपा के जो मंत्री हैं, वे भी कह रहे हैं कि ये कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ये सिविल वॉर है।
जी। हम्म।
तो आपको वहां जाकर क्या लगा कि ये सिविल वॉर है और कुछ खात्मे के आसार हैं कि नहीं है?
लॉन्ग टर्म तो आशा तो वही है कि खात्मे के कोई कुछ आसार बन, बनाए जाएं तो ऑफ कोर्स हो सकता है, because, अ, इस रीजन में कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन कम्युनिटीज़, अ, नई बात नहीं है, इसका इतिहास है और काफ़ी
का इतिहास इतिहास रहा है, लेकिन इस तरह की हिंसा लोग बता रहे हैं कि नहीं रही है।
नंबर्स वाइज अगर देखा जाए, because, अ, हम इस समय कोई एक्यूरेट असेसमेंट नहीं कर सकते हैं। जैसे सीनियर पुलिस सोर्सेज ने भी हमें जो बताया कि इस वक्त जो कंफर्म्ड डेथ्स हैं meiti साइड पे, kuki साइड पे, दोनों, अ, सिर्फ एक साइड से कंफर्म्ड सही नंबर मिल रहा है, वो है जो, अ, सिपाही, अ, जो मारे जाते हैं वो, अ, उनकी रिस्पेक्टिव ऑर्गेनाइजेशन सीधा बोल देती है कि आज हमारा एक जवान, अ, मारा गया या घायल हुआ, एटसेट्रा एटसेट्रा। बाकी जो है, अ, जिस स्केल पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ है उसके मुताबिक जो 130 के आसपास कंफर्म डेथ्स हैं वो एक्यूरेट नंबर नहीं है, वो हमें ओवर टाइम ही पता चलेगा अगर सीरियसली इसका इन्वेस्टिगेशन किया जाए, जो भी एजेंसीज रिस्पॉन्सिबल हैं।
जी।
सो, जैसे हम यहाँ से imphal से निकले, heading east on this N H thirty seven which is the Jiribam road, we went towards these areas where essentially Kuki villages are on this side.
जी। ji.
यहाँ पे बीच में पैडी फील्ड्स हैं, हाँ, और, अ, इस साइड पे फिर meiti विलेजेस हैं।
जी।
अगर हम थोड़ा जूम इन करें तो शायद दिखाई भी देंगे इन मैप्स पे।
हम्म हम्म।
सो फॉर एग्जांपल जिस संगाईथेल पार्क जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको, हाँ, तो इस एरिया में हर साइड पे अलग-अलग विलेजेस जलाए गए हैं।
जी, ये वाला।
अ, हम कोटलिन तक हम गए, कोटलिन ज़ीरो पॉइंट तक, जहाँ पे एक मेक शिफ्ट रिलीफ कैंप बना हुआ था, क्योंकि कुछ एक छोटा सा खोकेन विलेज के नाम से है जहाँ पे, अ, अटैक हुआ था, अ, meiti लोगों ने अटैक किया था उस विलेज पे। उस उस समय कुछ 80 लोग बचे हुए थे गांव में, तो वो सब वहाँ से भाग के यहाँ पे गए। यहाँ पे असम राइफल्स का एक कैंप है, उनके उनका थोड़ा सहारा लेके वहाँ पे उन्होंने एक मेक शिफ्ट रिलीफ कैंप बनाया।
एक रिलीफ कैंप है। हम्म।
तो फाइंग में इंसिडेंट्स हुए हैं, कांगला टोम्बी में हुए हैं। तो in this whole Kangpokpi district, now Kangpokpi district is also the town itself, ये एक अगेन ट्राइबल डोमिनेटेड एरिया बन गया है। तो यहाँ पे meiti लोग नहीं हैं अब इस वक्त, या अगर हैं तो बहुत बहुत कम नंबर्स में है, जहाँ कोई बूढ़ा बुजुर्ग हो जिन जिनका ख्याल रखा जा रहा है, जिनको लोकल अपने नेबरहुड ही उनको सेफ रखता है उनको।
पूरा भाग गए हैं वो लोग, कम लोग हैं। हम्म। जी। हम्म। एक आखिरी चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी, रिलीफ कैंप को लेकर काफी चर्चा है।
हम्म
अभी तक हमने देखा कि प्रधानमंत्री जी ने एक शब्द नहीं बोला manipur पर।
हम्म
अभी तक केंद्र की तरफ से कोई मदद के तौर पर कोई बड़ी घोषणा नहीं हुई, जबकि दो महीने से ऊपर हो गए इस राज्य को जलते हुए।
जी जी
और तीसरी बात कि जो रिलीफ कैंप है, इनको कोई सरकारी मदद नहीं मिल रही है घोषित तौर पर, ऐसा क्यों है
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। क्यों है तो ये तो आपको सरकार से ही पूछना पड़ेगा, उनके कुछ रीजंस होंगे। I think सौ करोड़ का एक पैकेज या कुछ अनाउंस किया था, वो कहाँ उसका कैसे यूज़ किया जाएगा वो भी कोई समझ नहीं है। And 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 fact on the ground is अगर जो जो ज, अपने कम्युनिटी बेसिस पे लोकल लोग, जो जो लोकल एमएलएज हैं, जो बिजनेस पीपल हैं, जो आम जनता भी है, वो चंदा इकट्ठा करके, पैसा इकट्ठा करके, मटेरियल्स इकट्ठा करके, हमारे पास भी जैसे रिक्वेस्ट आती रहती हैं लोगों से ना कि अगर आपका कोई कांटेक्ट हो दिल्ली में, जो जैसे जो महिलाओं के जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स हैं, सैनिटरी प्रोडक्ट्स, हाइजीन प्रोडक्ट्स, जिनकी कैंप्स में ज़रूरत है, जैसे बच्चों के लिए जो जो क्या कहते हैं उसको, फॉर्मूला, बेबी फॉर्मूला, जो जो हाँ जी जी जो यंग मदर्स हैं जो ब्रेस्ट फीड नहीं कर सकती हैं फॉर मल्टीपल रीजंस, तो उनके पास बच्चों को खिलाने के लिए कुछ नहीं है, because पानी के इश्यूज़ हैं ऑब्वियसली, तो डायपर्स की ज़रूरत है, कमी है, और ये सब महंगे आइटम्स हैं।
कि रिलीफ कैंप चल कैसे रहे हैं? हम्म। जी, जो उनका सेरेलेक फूड्स और सारे होते हैं। हम्म।
तो
लेकिन अभी तक इन पे कोई सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं है या दिखाई नहीं दिया आपको?
सरकारी तौर से हमने तो नहीं, थोड़ा बहुत तो है, बट इतना imphal में कुछ रिलीफ कैंप्स हैं, जो बड़े वाले रिलीफ कैंप्स हैं, जहां सब लोग जब विजिट करते हैं, मीडिया भी विजिट करती है, तो सब वहीं पे जाते हैं। तो वहाँ पे थोड़ा सरकारी आपको, हाँ, वहाँ पे आपको सरकारी मैकेनिज्म देखने को मिलेगा।
हम्म। rahul gandhi भी गए थे। हम्म।
And obviously then conditions in those camps are much better. But we have also seen camps जहाँ ये जो हमारा स्टूडियो है अप्रॉक्सीमेटली उस साइज़ के हॉल में सौ से ज़्यादा लोग रह रहे हैं, राइट। तो आप कहाँ पे पहुँचे आप और कौन लोग आपकी देखभाल कर रहे हैं उस पे, उसी पे डिपेंडेंट है।
हम्म। एक आखिरी ऑब्जर्वेशन आपका अभी की तारीख तक,
जी जी।
और
शांति या डायलॉग की कोई गुंजाइश आपको दिखाई दी दोनों समाज के भीतर? सरकार को अगर हम साइड भी कर दें तो, क्योंकि सरकार पे दोनों पक्ष का भरोसा नहीं है।
जी। जी जी। थोड़ा बहुत दिखा है रिसेंट डेज़ में, पिछले एक दो दिन में, जैसे I think किम गांगटे हैं, वो फॉर्मर एमपी रह चुकी हैं, उन्होंने कहा कि मिडिल पाथ लेने की ज़रूरत है, अगर सब अपनी अपनी लाइंस पे इतना जमे रहेंगे तो कोई फिर डायलॉग का हिसाब किताब ही नहीं है। बट जो kuki साइड पे, बिकॉज हम चुरचांदपुर भी गए, वहाँ पे हमने आईटीएलएफ से बात की, जो इंडिजिनस ट्राइबल लीडर्स फोरम है, जो in a sense movement organise कर रहा है, चला रहा है और आउटरीच कर रहा है, अपनी तर, अपनी तरफ की कहानी बता रहा है।
जी।
तो आईटीएलएफ की तरफ से तो काफ़ी क्लियर है कि हम meiti लोगों के साथ नहीं रह सकते, क्योंकि वो कहते हैं कि जो हमारे नेबर्स, हमारे आसपास, हमारे जान पहचान वाले लोग, अगर उन्होंने ही हमारे ख़िलाफ़ इतनी हिंसा अनलीश कर दी है तो कैसे हम सेफली रह पाएंगे।
जी।
तो अनफॉर्चुनेटली दो महीने हो चुके हैं और बात इससे आगे ज़्यादा बढ़ी नहीं है।
जी।
बट uh, कुछ हैं, जैसे न्यूज़ क्लिक ने अभी एक इंटरव्यू पब्लिश किया, एक, एक फॉर्मर यूएनएलएफ के चेयरमैन हैं Meghen, he is quite widely respected, तो वो काफ़ी रीजनेबली बात कर रहे थे। Of course not saying that his community is responsible और the aggressor, nobody is willing to accept their own role in the violence in that sense, but saying that अगर हमें कुछ सोल्यूशन निकालना है तो बात करनी होगी।
ji. hmm. ji. तो बात करनी होगी।
और meiti समुदाय क्योंकि वो एस्टैब्लिश्ड हैं, like you are pointing out, जो हिल्स वैली का डिवाइड है, it's a deep divide.
जी। बहुत, हाँ, बहुत गहरा डिवाइड है।
जी जी। तो तो उस माइंडसेट से meiti समुदाय को बड़े भाई का अप्रोच इसमें लेना है तो एंड स्टेप बैक करना है अपने पोजीशन से, तभी you know कुछ ठंडक आएगी और और फिर बातचीत का माहौल एटलीस्ट बनेगा। बट लंबा चलेगा ये।
जी, तो चलिए हम ये, हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि manipur जिस तरह से जल रहा है, सुलग रहा है तीन तारीख से, तीन मई से, उसमें कुछ राह निकले।
जी। जी।
हालांकि सरकार अभी तक गायब है पूरी तरह से, हाँ, मतलब बनी भी हुई है और गायब भी है, कोई हस्तक्षेप करती नहीं, लेकिन निश्चित तौर पे हर हिंसा के एक दौर को खत्म होना बेहद ज़रूरी है।
जी। कायम है, कायम है और गायब है। हाँ, इस जी जी जी। और इसमें एन birensingh का चीफ मिनिस्टर के ऑफिस में रहना काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बिकॉज उनके रहते I think kuki समुदाय के लिए बहुत मुश्किल होगा बातचीत करना, बिकॉज वो अगर कोई सिंगल पार्टी है जिसको।
बातचीत करना। तो खाली हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि मोदी जी चुप्पी तोड़ें और अपने मुख्यमंत्री को हटाएं वहां से, ताकि एक शांति की राह निकले। बहुत बहुत शुक्रिया ये तमाम तथ्य हमसे शेयर करने के लिए।
Thank you Bhasha.